नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel GK Pathshala में। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं जो राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति आयोग से संबंधित। दोस्तों इससे पहले हमने बात करी थी राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग से संबंधित, जो एससी शेड्यूल कास्ट है उससे, शेड्यूल ट्राइब जो एसटी उससे संबंधित। तो इससे पहले जब हमने वीडियो में बात करी थी तो हमने जो देखा था कि आर्टिकल जो 338 है उसमें क्या था कि अनुसूचित जाति और जो जनजाति है उनके लिए एक विशेष अधिकारी की नियुक्ति का प्रावधान जो था, जो मूल संविधान था उसमें। फिर धीरे धीरे इसमें क्या होता गया, धीरे धीरे संशोधन होता गया। संशोधन होते होते एकदम लास्ट में ये स्थिति आ गई जब 2003 की बात करें हम तो 2003 में जो नवासीवा संविधान संशोधन हुआ था, 2003 में जो नवासीवा संविधान संशोधन हुआ था उसके द्वारा जो आर्टिकल 3381 क्या इसमें और जोड़ा गया, क्योंकि जो पहले राष्ट्रीय अनुसूचित जाति प्लस जनजाति दोनों साथ में थे, एससी प्लस एसटी दोनों आयोग एक कंबाइंड आयोग था। लेकिन जो नवासीवा संविधान संशोधन हुआ था 2003 में, उसमें क्या कर दिया था, दोनों को अलग अलग कर दिया था। यानी एक तरफ हो गया राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग और दूसरा आयोग क्या हो गया, राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति आयोग। तो हम बात कर, कह हम कह सकते हैं कि जो इसकी स्थापना है वो कब, जो 2003 का जो संविधान संशोधन अधिनियम था उसके फलस्वरूप इसकी क्या हुई थी, स्थापना हुई। स्थापना होने के बाद ये अस्तित्व में कब आया, अस्तित्व में आया था दोस्तों ये 19 फरवरी 2004 को अस्तित्व में आया था। तो ये तो हो गई इससे कि जो गठन की प्रक्रिया या आयोग के, के उद्देश्य से संबंधित जो बात है वो। अब यहाँ बात करते हैं दोस्तों इसके संगठन की। तो संगठन इसका और जो जनजाति जाति और जनजाति आयोग दोनों का सेम है। यहाँ एक तो क्या रहता है अध्यक्ष, एक उपाध्यक्ष और तीन क्या रहते हैं यहाँ सदस्य रहते हैं। अब जो अध्यक्ष है उसको किसका दर्जा दिया गया है, यहाँ जो कैबिनेट मंत्री है उसका दर्जा दिया गया है, और जो उपाध्यक्ष है उसको किसका दर्जा दिया गया है, राज्य मंत्री का दर्जा दिया गया। और जो बाकी तीन ये क्या है, सचिव स्तर के जो सदस्य होते हैं। ये कैबिनेट मंत्री हो गया आपका, और ये कौन से हो गए, जो उपाध्यक्ष रहता है कौन हो गया, राज्य मंत्री हो गया। अब बात आती है इनकी नियुक्ति की। तो नियुक्ति इनकी किन के द्वारा की जाती है, यानी राष्ट्रपति एक आदेश जारी करता है, ठीक है। राष्ट्रपति आदेश जारी करने के बाद वो क्या किए जाते हैं, ये नियुक्त किए जाते हैं, अध्यक्ष, उपाध्यक्ष प्लस सदस्य। अब नियुक्त कर दिए। अब इनका जो कार्यकाल है वैसे क्या है, 3 वर्ष है, लेकिन ये किसके ऊपर डिपेंड करता है, राष्ट्रपति के ऊपर डिपेंड करता है। यानी इनकी जो सेवा शर्तें हैं, कार्यकाल, ये सब किसके द्वारा निर्धारित किए जाते हैं, एक तरह से राष्ट्रपति के द्वारा ही निर्धारित किए जाते हैं।
ठीक है, अब बात करते हैं जैसे इस जो आयोग हुए थे, ये जो जनजाति आयोग है उसका जो प्रथम पहला जो आयोग था उसके प्रथम अध्यक्ष कौन थे? तो प्रथम अध्यक्ष थे कुंवर सिंह। और अभी जो पांचवा आयोग चल रहा है जो अनुसूचित जनजाति आयोग है उसके अभी वर्तमान में अध्यक्ष कौन है? नंद कुमार साय है। और जो उपाध्यक्ष कौन है? सुश्री अनुसुईया उइके। ये क्या है, इन जो अनुसूचित जनजाति आयोग की क्या है, उपाध्यक्ष है। अगर बात करें इनके अन्य तीन सदस्यों की, तो अन्य तीन सदस्य इनके कौन से हो जाएंगे? एक तो हरिकृष्ण डामोर है इनके, वैसे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से ये नहीं पूछे जाएंगे, सिर्फ जो मुख्य अध्यक्ष हैं प्लस उपाध्यक्ष ये पूछे जा सकते हैं। और प्लस जो आर्टिकल है थ्री थ्री एट वन ये पूछा जा सकता है। फिर श्रीमती माया चिंतामणि और एक जो अध्यक्ष है वो है श्री हर्षद भाई, हर्षद भाई चुन्नीवाला। ये इसके क्या है, तीन अन्य सदस्य हैं। अब बात करें कार्य की, तो कार्य वही है कि ये अनुसूचित जो जनजाति उसके हितों की रक्षा करना क्या है इसका काम, मुख्य काम यही है। यानी अनुसूचित जनजाति से संबंधित कोई भी अगर उनको समस्या आ रही, दिक्कत आ रही, तो जनजाति के हितों की रक्षा करने का काम किसका है, जो आयोग है, इसी का ही काम है। यहाँ अब ऐसे बात करें तो अनुसूचित जनजातियों को उनके अधिकारों से वंचित करने के संबंध में शिकायतों की जांच करना, यानी अगर उनको अधिकारों से वंचित किया जा रहा है तो उनकी जांच कौन करेगा, यहाँ जो राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति आयोग है वो ही करेगा। इसके बाद उनके कल्याण से संबंधित, उनके संरक्षण, विकास से संबंधित और उन्नयन के लिए भी क्या है ये कार्य करेगा। अगर राष्ट्रपति या संसद द्वारा कोई बनाई गई विधि है, कार्य तो करेगा लेकिन किसके अधीन करेगा, या संसद या राष्ट्रपति द्वारा कोई बनाई गई विधि विधान है उसके अधीन ही रहकर क्या करेगा, ये कार्य करेगा। ये नहीं कि उसको आयोग का अध्यक्ष बना दिया तो संविधान से परे जाकर क्या करेगा, उनके विकास के लिए कार्य करेगा, नहीं। ये सिर्फ जो संसद और जो राष्ट्रपति कोई विधि विधान बनाता है उन्हीं के अकॉर्डिंग क्या करेगा, उनके उत्थान के लिए कार्य करेगा। इसके अलावा भी इनको अन्य कार्य भी, जैसे वन क्षेत्र में रह रही जो अनुसूचित जनजाति है उनको स्वामित्व का, जो वन की उपज है उनका स्वामित्व का अधिकार देना। इसके बाद जो जनजाति समुदाय उनके खनिज तथा जल संसाधन है उन पर अधिकार को सुरक्षित रखने संबंधी आदि उपाय, तो कई प्रकार के क्या है काम करती है आयोग। जो मुख्यतः क्या जनजाति आयोग से संबंधित जितनी भी चीज़ें हैं वो सब कौन करता है, जो ये आयोग ही करता है। अब आयोग जब ये किसी, जैसे मान लो इनके पास कोई रिपोर्ट आती है, ठीक है, तो ये क्या करता है, कोई किसी चीज़ की अन्वेषण करता है, जब उसकी खोज जांच करता है उसके बारे में, तब क्या करता है, उसको सारी शक्तियाँ कौन सी प्राप्त होती हैं, जो एक सिविल कोर्ट को जो शक्तियाँ प्राप्त होती है वो सारी शक्तियाँ किसको प्राप्त हो जाती हैं, यहाँ जो अनुसूचित जनजाति आयोग है उसको ये सारी शक्तियाँ प्राप्त हो जाती है।
देखिए अब प्रतिवेदन की बात करें, यानी ये जो आयोग है, ये आयोग अपना प्रतिवेदन किसे देगा, यानी जो रिपोर्ट है फीडबैक है किसे देगा। तो फीडबैक ये किसे, नियुक्ति कौन कर रहा है, राष्ट्रपति, तो फीडबैक भी किसे देगा, राष्ट्रपति को ही देगा। ये ईयरली फीडबैक देते हैं, अगर जरूरत पड़े तो पहले भी दे सकते हैं, ऐसा कुछ नहीं है। फिर ये जो राष्ट्रपति है इस फीडबैक को किसके समक्ष पेश करेगा, संसद के समक्ष पेश करेगा। और जो राज्य की, जो राज्य के राज्यपाल हैं उनके पास भी क्या करेगा, ये भिजवाएगा। और उसके बाद जो सिफारिशें आती हैं, ठीक है, उनके बारे में फिर क्या है, ये कार्यवाही करेगा। तो दोस्तों छोटा सा ही टॉपिक था, कोई ज़्यादा इसमें टफ है नहीं, कोई ख़ास चीज़। तो दोस्तों वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, शेयर करें, कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। थैंक यू दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।